Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही फास्ट और बहुत ही क्विक रेसिपी टॉर्टिया की, टॉर्टिया रैप रेसिपी। तो चलिए उसे स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं, please subscribe my channel and press the bell icon. सबसे पहले मैंने लिया है third fourth cup of wheat flour. मैं इसे वीट फ्लावर से बना रही हूँ, आप चाहें तो मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं थोड़ा सॉल्ट डालूँगी as per taste. One teaspoon घी है वो मैं डालूँगी और घी को डालने के बाद अच्छी तरह से इसे मिला लें। मैं स्पैचुला से कर रही हूँ क्योंकि मैं उसमें अभी हॉट वाटर इस्तेमाल करूँगी, इसलिए अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हॉट वाटर लें आधा कप। ज़्यादा बॉइल्ड वाटर नहीं, बट हॉट रहना चाहिए, हमें इसे सॉफ्ट की तरफ गूंदना है। तो देखिए आधा कप पानी इज सफिशिएंट है third fourth cup of wheat flour के लिए। अगर आपको कन्फ्यूज़न है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके इसे गूंद सकते हैं। कभी-कभी आटे पर भी डिपेंड होता है कि कितना पानी वो लेता है। तो अच्छी तरह से इसे गूंदे। ये देखिए इस तरह से ये सॉफ्ट रहेगा और इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक करके रखेंगे। फाइव मिनट्स के बाद थोड़ा सा ड्राई आटा लेंगे और इसे मिक्स करेंगे और इसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे मीडियम साइज़ में। मैं अभी आपको दो पेड़े बनाकर दिखाती हूँ। स्टिकी होगा तो इसमें घबराएं नहीं, आटा का ले लें और इसे फिर आराम से इसके गोले बना सकते हैं। ड्राई डस्ट ले लें। अब इसे हम पतला सा बेलेंगे, हल्के हाथों से इसे बेलें। ये देखिए इस तरह आप थिकनेस देख लें। अब हम इसे सेकेंगे। मैंने तवा को मीडियम हीट पे प्री हीट कर लिया था। देखिए थर्टी सेकेंड के बाद आप इसे फ्लिप कर लें। इसे हमें ज़्यादा नहीं सेकना होता है। तो अब हम इसे निकालते हैं।
मैं आपको दिखाऊंगी, अगर ज़्यादा सिक जाए तो आप किस तरह से आप इसे करेंगे, अगर उसका डिफरेंस मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, तो इस तरह का नहीं होना चाहिए, इससे भी बन जाएगा, बट मैं आपको डिफरेंस बता रही हूँ क्योंकि ये टाइट भी हो सकता है, कड़ा हो जाएगा। तो अदरवाइज़ आप जिस तरह से मैंने पहले बनाया है उस तरह से आप इसे बनाएं। और अब आप इसे इस तरह से पहले फोल्ड कर लें आधे में, फिर स्क्वायर में डाल के इसे फोल्ड करें। उसके बाद मैं इसमें बनाना डाल रही हूँ, दूसरी तरफ मैं इसमें जैम डाल रही हूँ। फिलिंग तो आप अपनी पसंद से कर सकते हैं, किसी भी तरह की फिलिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ पर sweet फिलिंग कर रही हूँ तो मैं बनाना जैम डाल रही हूँ, थोड़ा डेट्स डाल रही हूँ। इसको इसको इसके बीज निकाल करके मैंने चॉप्ड कर लिया। चॉकलेट स्प्रेड करूँगी वन स्पून। डेट्स की जगह आप मैशमेलो या किसी भी तरह का चॉकलेट्स भी डाल सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। अब सेंटर से एक सिरे को कट करेंगे और इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे, इस तरह, फिर इस तरह एंड now इस तरह। ये देखिए, इसे अच्छी तरह से फोल्ड कर लिया मैंने। दूसरे टॉर्टिया को भी मैं इस तरह से बनाती हूँ। ये देखिए, मैंने फिलिंग कर लिया। अब इसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हल्के हाथों से प्रेस कर लें। मैंने टोस्टर की मदद ली है, आप चाहें तो तवा पर भी इसे सेक सकते हैं। थोड़ा सा बटर डालें, रैप को रखें और इसे, इसका तो डायरेक्शन रहता है कितने आपको कितने देर में ये पक जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसे करें। मैं ऊपर से बटर डालना भूल गई थी तो मैं बीच में खोल के बटर डाल रही हूँ। अब मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, ये कुक हो गया है। तो इस तरह से कुछ बन के रेडी हो जाएगा। तो आप इसे निकाल लें सर्विंग प्लेट में। दूसरे रैप को भी हम सेम इसी तरह से कुक करेंगे। पहले बटर डालेंगे, फिर रैप डालेंगे, उसके ऊपर फिर से बटर डालेंगे। सेम प्रोसेस आप किसी भी तवा में कर सकते हैं।
पैन हो, तवा हो या नॉन स्टिक पैन हो, किसी में भी आप चाहें तो कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन आ जाता है तो ये अच्छा दिखता है, इसलिए मैं इसमें कर रही हूँ। ये भी कुक हो गया है, इसे भी मैंने निकाल लिया। और आप चाहें तो चॉकलेट सिरप या सिनेमन पाउडर से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। सिनेमन पाउडर से अगर करना है तो आप इसमें पाउडर शुगर मिला के इसको कोट कर सकते हैं। चॉकलेट सिरप है तो इस तरह से करें और बनाएं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। Thank you.